हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज का वीडियो class 10th के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज का ये वीडियो चाहे वो सीबीएसई बोर्ड के बच्चे हों चाहे यूपी बोर्ड के बच्चे हों, बस वो एनसीईआरटी बेस्ड हो। ओके, तो जो बच्चे एनसीईआरटी बेस्ड किताबें पढ़ते हैं, बुक्स पढ़ते हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि हर एक बच्चे के एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में एंटोनिम और सिनोनिम और ये स्टडी लैंग्वेज क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो आज हम वही सीरीज़ कवर कर रहे हैं, उस सीरीज़ का दूसरा वीडियो है। इसके पहले एक वीडियो हमने अपलोड किया है, अगर आपने नहीं देखा तो पहले आप उसको देख लें। वो वीडियो सिनोनिम का है, क्योंकि आपके पेपर में सिनोनिम से भी क्वेश्चन बहुत पुटअप होता है बाबू, तो आप उसको भी देख लें और उसके बाद इसे देखेंगे आप, और इसके बाद जो भी आगे सीरीज मिलेगी ना, आप हर एक वीडियोज़ को अच्छी तरह से माइंड करिएगा। ओके, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में नेल्सन मंडेला, जो आपके प्रो सेक्शन का सेकंड लेसन है, long walk to freedom, okay, तो आज हम लोग उसके स्टडी लैंग्वेज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं हम, ठीक है ना। होता तो बहुत क्वेश्चन है, लेकिन वहाँ पे कुछ जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है उन क्वेश्चन को हम आप यहाँ पर सेलेक्ट किए हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या आपके सामने है। When was the inauguration day, कह रहा कि when was the inauguration day. Inauguration means होता है उद्घाटन, शपथ समारोह। तो उद्घाटन वाला दिन कौन सा था, उद्घाटन वाला दिन कब था? 10 मई को, 10 मार्च को, 20 मई को, 20 मार्च को। आप सभी को पता होगा कि उद्घाटन वाला दिन जो था वो 10 मई को था। दिन बहुत चमकीला था, बहुत साफ था। ओके, तो option number A is the correct answer. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, how many deputy presidents were elected. कह रहा है कि how many deputy presidents were elected, यानी कि डेप्यूटी प्रेसिडेंट का मतलब होता है उप, उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति के लिए कितने लोग चुने गए थे? 2 3 1 नन, 2 3 1 नन, दो लोग, तीन लोग, एक लोग या फिर कोई नहीं। तो आपको पता होगा were elected 2, right answer आप, अ, फर्स्ट, अ, क्या है, ए। चलिए देखते हैं question number third. It was a celebration of South Africa's first government, okay, government. तो इसका देखिए राइट आंसर क्या होगा, it was a celebration of South Africa first auto, autocratic racial, democratic non racial, democratic racial, monarch non racial. कह रहा कि इसका right answer option number B, democratic non racial, यानी कि प्रजातांत्रिक जाति विहीन सरकार का आज क्या था, सेलिब्रेशन था। Okay, option number B is the correct answer. Question number 4 देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, What change brought in international leaders to South Africa. What change, क्या बदलाव आया था, brought international leaders to South Africa. South Africa के, दक्षिण अफ्रीका के अंतर्राष्ट्रीय नेताओं में क्या बदलाव आ गया था? End of apartheid, humanity, peace, trade, ने क्या है, निगो, निगोस, निगोटिएशंस, है ना। तो इसमें क्या बदलाव आया था? एंड ऑफ अपार्थाइड, यानी कि उनके अंदर जो रंग रूप की भेद भावना वाली जो द्वेष भावना थी, ईर्ष्या थी, अब उसमें बदलाव हो गया था। ओके, तो आप आंसर नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। What was it that the nation needed to be liberated from, यानी कि what, what was it that the nation needed to be liberated from. Poverty, गरीबी को दूर करने का मतलब था। कह रहा है कि इस जो ये सरकार थी इसका संबंध कितने, किस चीज़ से था? पॉवर्टी से, गरीबी से था। हाँ। जेंडर डिस्क्रिमिनेशन यानी कि जात लिंग के भेदभाव से था, हाँ था। डिप्रिवेशन ये भी था, यानी कि right answer option number D, all of the above. Question number six है, the spectacular array of South African jets और डिस्प्ले ऑफ, यानी कि जो ये साउथ अफ्रीका के जो जेट्स थे, यानी कि जो उसके लड़ाकू विमान थे, उन्होंने क्या प्रदर्शन किया था, क्या दिखाया था? Military precision, militaries royalty to democracy, C both A and B. तो right answer option number C, यानी कि मिलिट्री प्रिसिशन भी दिखाया गया था वहाँ पे, मिलिट्री रॉयल्टी टू डेमोक्रेसी भी दिखाई गई थी। कब? Spectacular array of South African jets, यानी कि साउथ अफ्रीका के जो जेट्स, जो लड़ाकू विमान थे, उनके प्रदर्शन में दिखाया गया था। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Whom did Mandela want to thank but could not. Whom did Mandela want to thank, Mandela ji किन लोगों को, किनको धन्यवाद देना चाहते थे, बट could not, लेकिन वो कर नहीं सके। His family, अपने परिवार को, वाइट रूलर्स, श्वेत लोगों को, अफ्रीकन पैट्रियट्स, अफ्रीका के देशभक्तों को जो लोग पहले मर चुके थे, military who no longer exist, या फिर ऐसे मिलिट्री फोर्स को जो वहाँ पर उस टाइम विद्यमान नहीं थे। किनको? तो कह रहा है कि वहाँ पर जो लोग थे अफ्रीकन पैट्रियट्स, यानी कि अभी हमारे देश के जो भी हमारे शहीद हो चुके हैं, जैसे सुभाष चंद्र बोस हैं, भगत सिंह हैं, तो अब हम अगर उनको धन्यवाद देना चाहेंगे तो कैसे दे पाएंगे? एक सिंपैथी ही दे सकते हैं ना हम दूर से बस। तो वही वो कह रहे हैं कि ऐसे कौन से लोग थे जिनको मंडेला जी धन्यवाद देना चाहते थे लेकिन दे नहीं सके, तो कैसे देंगे जब जो मर गया तो, है ना। Right answer option number C. Question number eight, ध्यान दीजिएगा। According to Mandela what is the greatest wealth of our nation, यानी कि अकॉर्डिंग टू मंडेला, मंडेला के अनुसार what is the greatest wealth, सबसे बड़ा धन क्या है ऑफ ए नेशन, एक राष्ट्र के लिए। मंडेला के अकॉर्डिंग, मंडेला के अनुसार एक राष्ट्र में सबसे बड़ा धन क्या होता है? देखिए ध्यान से, मिनरल्स, जम्स, डायमंड्स, पीपुल। कह रहा है कि धन संपत्ति है, डायमंड्स है, नहीं, सबसे बड़ा धन तो उसके लोग होते हैं, पीपुल होता है। Option number D is the correct answer. Question number next देखिए, what did Mandela learn about courage, Mandela ji ने साहस के बारे में क्या सीखा था? It is absence of fear, यह निडर होना ही, निडर होना ही साहसी होता है। It is the triumph over fear, या फिर डर के ऊपर विजय प्राप्त कर लेना ही निडर होता है। तो कह रहा है कि साहसी का मतलब होता है ना, जो डर के ऊपर विजय प्राप्त कर लेता है उसे कहते हैं कि वो साहसी है। Okay, right answer option number B. Question number ten, why were two national anthem sung, एक साथ दो राष्ट्रगीत क्यों गाए गए? कह रहा है कि to imply unity, to mark the end of racial discrimination, to mark the end of gender. कह रहा है डी नंबर है कि option both A and B. A number कहता है कि टू इम टू इम्प्लाई यूनिटी, एक साथ एक वहाँ पर संघ बनाने के लिए, to mark the end of racial discrimination, और जो वहाँ पर जातीय भेदभाव था उसको ख़त्म करने के लिए। तो ए और B is the correct answer, यानी कि correct answer option number D. Okay, question number eleven देखते हैं। What comes more naturally to heart according to Mandela, Mandela के अनुसार स्वाभाविक रूप से हृदय में क्या उत्पन्न हो जाता है? लव। क्या उत्पन्न होता है? Love. Option number C is the correct answer. Question number twelve, which party did Mandela join, Mandela ने किस पार्टी में शामिल हुए, शाम, किस पार्टी में शामिल हुए थे? मंडेला जी किस पार्टी में शामिल हुए थे? Indian National Congress, African National Congress. Option number B is the correct answer, African National Congress, यानी कि मंडेला ने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया था। Okay, question number thirteen, who according to Mandela is not free, किसके अनुसार मंडेला जी स्वतंत्र नहीं थे, फ्री नहीं थे, आज़ाद नहीं? बोथ ए एंड बी, यानी कि ऑपरेसर और ऑप्रेस्ड, यानी कि जो लोग पीड़ित होते हैं उनके द्वारा और जो लोग पीड़ा देते हैं उनके द्वारा, गुलाम और गुलामी में बंधे हुए दोनों लोगों को, गुलाम करने वाले और गुलाम होने वाले दोनों लोगों से मंडेला बहुत ही क्या है, नॉट फ्री, यानी कि उनसे वो बहुत दुखी थे, उनसे वो फ्री नहीं हो पाते थे। Question number 14, a man who takes away another man's freedom is, कह रहा कि ए मैन, एक आदमी, who takes away another man's freedom is, एक व्यक्ति जो दूसरे व्यक्ति की आज़ादी को छीन लेता है, ए प्रिजनर ऑफ हेटरेड, वह व्यक्ति घृणा के योग्य होता है, वह व्यक्ति घृणा के योग्य होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। What began Mandela's hunter hunger for freedom, कह रहा है कि मंडेला की इच्छा कब बढ़ गई थी फॉर फ्रीडम, आज़ादी के लिए, मंडेला की इच्छा आज़ादी के लिए कब बढ़ गई थी। ऑप्शन नंबर है द फैक्ट दैट, यह कारण है कि it had already been taken away from run, already पहले से ही बीन टेकन, उन्होंने इसको दूर कर दिया फ्रॉम रन, यानी कि इसको पहले से ही प्रचलन में ले आने के लिए वह ऑलरेडी पहले से ही इसको स्वीकार कर चुके थे, ग्रहण कर चुके थे, धारण कर चुके थे, यानी कि पहले से वह इसके पथ पर आगे अग्रसर हो चुके थे। So right answer option number क्या होगा, A, right, right answer option number A. बाबू हमको उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए बहुत ही होपफुल होगा, बहुत ही क्या कहते हैं बेनिफिशियल होगा। तो अगर आपके लिए वीडियो बेनिफिशियल है, आपको समझ में आ रहा है, तो एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उससे ये होगा ना कि जो भी वीडियो आएगी आप, आपके पास सीधे पहुंचेगी। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।